Hello everyone, I am Naveen Kumar और एक कंपनी है जो कि जिसका नाम है जिनका लॉजिस्टिक्स। ये किस तरीके से काम करती है, ये ट्रकों के लिए इन्होंने एक ऐप बना रखा है ब्लैक बक नाम से। उस ऐप के थ्रू जो ट्रक वाले होते हैं, ट्रक फ्लीट्स वाले होते हैं, जो ऐसी कंपनियां जो कि ट्रकों की एक पूरी फ्लीट रखती हैं, वो मैनेज कर पाते हैं ट्रकों में कितना फ्यूल है, कितना किलोमीटर कवर कर चुका है, कितना माल अभी लोडेड है लोडेड है उसके अंदर में। तो ये पूरी जो ट्रक की पूरी ट्रैकिंग होती है, कितना किलोमीटर का पास कर चुका है, एक एम्प्लॉय कितने ट्रक कितने मतलब किलोमीटर अभी तक वो राइडिंग कर चुका है। सो ये जो कंप्लीट ट्रैकिंग है सामान से लेकर के, हेल्थ से लेकर के ट्रक की, ऑफ कोर्स ये बात है क्योंकि ट्रकों के लिए ये ऐप है। साथ में ट्रकों को फाइनेंसिंग देने के लिए जो सुविधा है कि ट्रक के लिए लोन वगैरह प्रोवाइड करना, तो उसके लिए थर्ड पार्टी लिंक, और साथ में अगर ट्रक्स कहीं पर टोल पेमेंट करना है तो वो टोल का पेमेंट भी ऐप के थ्रू ही हो जाता है, you know FASTag provide करती है। तो ऐसी ये कंपनी है जिंका लॉजिस्टिक सॉल्यूशंस। ये कंपनी स्टॉक मार्केट से पैसा उठाने वाली है। ये ऐप है इनका ब्लैक बक, वो कि काफ़ी फेमस है ट्रक्स जो होल्डर्स होते हैं, ट्रक ओनर्स होते हैं उनके बीच में। तो ये स्टॉक मार्केट से पैसा उठाने वाली है तेरह नवंबर से अठारह नवंबर के बीच में आईपीओ के थ्रू। कंपनी ने कट ऑफ प्राइस सेट किया है two hundred and seventy three पर शेयर, और यहाँ पर ग्यारह सौ चौदह करोड़ रुपए कंपनी उठाना चाह रही है, जिसमें से six five hundred and sixty four crore तो कंपनी के यहाँ पे जो इनिशियल शेयर होल्डर्स होते हैं उन्होंने वो अपने कुछ शेयर्स बेच रहे हैं और साथ में कुछ प्रमोटर्स भी अपने शेयर्स यहाँ पर बेच रहे हैं। बाकी 550 करोड़ रुपए कंपनी के पास में भी जा रहे हैं। अब यहाँ पे जो कंपनी ने रीज़न बताया है आईपीओ उठाने के पीछे, तो यहाँ पे एक पहली रीज़न तो यही है कि जो मार्केटिंग हमको अपना नाम है और फैलाना है। आज के दिन भी ये इनके जो ऐप होते हैं उनको लगभग इंडिया के अंदर जितने ट्रक्स चलते हैं कमर्शियली उसका 25% के आसपास में जो ट्रक ओनर्स होते हैं वो यूज़ कर रहे हैं, ऑपरेटर्स, ट्रक ऑपरेटर्स। बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट अभी भी एरिया अनकवर्ड है, तो उसको कंपनी कवर करना चाहती है, तो उसके लिए मार्केटिंग के लिए पैसा चाहिए। और कंपनी की एक इन्वेस्टमेंट सब्सिडरी है, इन, जो इनकी एक सब्सिडरी है black buck Finserv private limited, जिसके अंदर में कंपनी को और कैपिटल बेस बढ़ाना है, क्योंकि एनबीएफसी है तो उसके लिए कंपनी, ये जो कंपनी है लोन देने का काम करेगी। तो अब ट्रक वालों को जो भी लोन की सुविधा अगर चाहिए होगी तो अब इनको दूसरी बैंकों के हाथ जोड़ने की ज़रूरत नहीं है कि हमको लोन दे दो, ये कंपनी अपनी तरफ से पैसा उठा करके फिर लोन पे पैसे दे सकती है। So kind of secured loan ये देने वाली है, क्योंकि ट्रक सिक्योर्ड रहने वाला ऑब्वियसली बात है। तो उसके लिए भी कैपिटल फाइनेंसिंग की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसके लिए पैसों की ज़रूरत है। थर्ड वन इज़ कैपिटल जो एक्सपेंडिचर हो रहा है प्रोडक्ट डेवलपमेंट के अंदर में, जो भी कंपनी ऐप चलाती है उसमें खर्चा होता है, तो उसके लिए पैसों की ज़रूरत है। सो बेसिक रीजंस हैं जो कि कंपनी को फ्यूचर के अंदर में और अच्छा परफॉर्म करने के लिए हेल्प करने वाले हैं यहाँ पर। बट यहाँ पर जो मोस्ट ऑफ द जो पैसा उठाया जा रहा है वो कंपनी के जो प्रमोटर और कंपनी के इनिशियल इन्वेस्टर्स यहाँ पर अपना खासा पैसा बेच रहे हैं, शेयर्स बेच रहे हैं। दैट मीन्स कि यहाँ पर वैल्यू जो कंपनी की लगाई गई है वो हाईएस्ट से हाईएस्ट लगाने की कोशिश की गई है। यहाँ पे कंपनी की जो वैल्यू लगाई गई है वो लगभग पाँच हज़ार करोड़ रुपए के आसपास में लगाई गई है, जबकि कंपनी जो है दो हज़ार पंद्रह में ही खुली है और आज के दिन कोई भी नेट प्रॉफिट जनरेट नहीं कर रही है। पिछले कुछ सालों में अगर देखते हैं तो हम लोग एक स्टेगनेंट सी पोजीशन बनी हुई है। तो अब कंपनी को थोड़ा सा अंदर से जानने की कोशिश करते हैं कि क्या पता कुछ कुछ निकल जाए कंपनी में से, राइट। तो अब आज के दिन जो कंपनी करता धरता है, प्रमोटर्स हैं मेनली, वो है राजेश कुमार नायडू याबाजी। उन्हीं के पास में एक कंपनी का जो मोस्टली इंडिविजुअल शेयर होल्डर्स की बात करते हैं तो मोस्टली इन्हीं के पास में ज़्यादातर स्टेक है। बाकी इन्वेस्टर जो जिन जो भी सीड फंडिंग होती है बाद में series A, series B, series C, वो जो पैसा उठाते हैं कॉर्पोरेट वाले, ये जो स्टार्टअप वाले, उनसे पैसा उठाया हुआ है, बाद में एस एल इंडिया मॉरिशस लिमिटेड से पैसा उठाया हुआ है, राइट। तो ये पैसा उठा उठा के बाद में इनिशियल शेयर होल्डर्स भी कंपनी में एंटर हो चुके हैं, वो भी अपना शेयर बेच रहे हैं आईपीओ के थ्रू। कुछ कुछ स्टेक बेच रहे हैं, सारा नहीं बेच रहे, कुछ स्टेक। कंपनी के ऊपर में आज के दिन कुछ खास केसेस वगैरह नहीं है, बट एक जो है अगेंस्ट our company एक क्रिमिनल केस है और दो यहाँ पर मटेरियल सिविल लिटिगेशन वाले केस हैं। क्रिमिनल केस कौन सा है कि कंपनी के जो ट्रक ऑपरेटर्स जो ट्रक यूज़ करते हैं तो वहाँ पर जो उनकी पेमेंट की सुविधा दी जाती है ऐप के थ्रू, तो ट्रक ऑपरेटर जो कि पुलिस बोल रही है कि इस ट्रक वाले ने आ, कोई ट्रक्स वगैरह सप्लाई कर दिया और उसका जो पेमेंट है वो आपके ऐप के थ्रू किया है, तो क्रिमिनल प्रोसीडिंग कंपनी भी थोड़ी सी घुसी हुई है उसके अंदर में फंसी हुई है, क्योंकि अब पेमेंट की सुविधा देती है कंपनी, बट यहाँ पर कंपनी कोई गलती नहीं, बट स्टिल केस चल रहा है। दूसरे दो मटेरियल सिविल लिटिगेशंस भी कंपनी के ऊपर में चल रहे हैं। एक तो कंपनी जो डोमेन नेम है उसको लेके चल रहा है कि इन्होंने क्या एक डोमेन नेम रजिस्टर करवा लिया ब्लैक बक डॉट कॉम। तो ऑलरेडी एक बंदा है जिसने नाइन टू थाउजेंड सेवन के अंदर में एक डोमेन नेम है, वेबसाइट का जो नेम है वो रजिस्टर करवा लिया ब्लैक बक डॉट इन। तो अब वो बंदे ने केस कर रखा है कि ये हमारी बिजनेस के साथ में थोड़ी सी जाती हो जाएगी, लोग जो है हमारे बिजनेस को ये जो पर्टिकुलरली इस बिजनेस की तरफ में चले जाएंगे, जो कि एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पैदा हो जाएगा, क्योंकि डॉट इन और डॉट कॉम में लोग ज़्यादा फ़र्क करते ही नहीं है, राइट। क्योंकि आम जनता समझती नहीं है डॉट इन डॉट कॉम क्या है, बस उनको पता है ब्लैक बक कंपनी है तो ब्लैक बक वेबसाइट है, राइट। तो यहाँ पर ये पुराने जो 2007 वाले जो हैं इन्होंने बोला कि केस करके कि इसका ये डोमेन नेम नेम है, इनको अलाउ मत करो ये यूज़ करने के लिए। बट जो यहाँ पर I N R registry वाले हैं, जो ऑटोनोमस बॉडी है, उन्होंने अलाउ कर दिया, तो ये दोबारा सुप्रीम सॉरी हाई कोर्ट चले गए। तो बार बार फाइल कर रहे हैं लिटिगेशंस की अपील फाइल कर रहे हैं कि नहीं अलाउ मत करो इनको, बट कर रखा है इनको अलाउ, तो ये कर रहे हैं। तो दूसरा केस वो चल रहा है। बाकी एक ई पी एफ ओ से रिलेटेड केस चल रहा है। तो यहाँ पे कुछ खास केस में दम नहीं दिख रहा। साथ में अगर कंपनी के आ, किस तरीके से स्टार्टिंग हुई थी उसकी बात करें, 2015 के अंदर में कंपनी की शुरुआत हुई थी। 2015 में इन्होंने फंडिंग भी उठा ली S L India for Mauritius limited company से, क्योंकि उस टाइम में अगर हम लोग थोड़ा बहुत याद करें तो उस टाइम में कोई भी कंपनी जो कि ऐसे स्टार्टअप कल्चर के अंदर में इन्वेस्टेड रहती थी या फिर आती थी, उसको फंडिंग बहुत आसानी से मिल जाती थी। वो वही एरा है ये वाला।
ये दो दो हज़ार ग्यारह के बारह के आसपास से लेकर के 2020 के बीच में जो एरा था उसमें फंडिंग बहुत ही आसानी से मिल जाती थी। अगर आपके पास में कोई ऐप है और उसको अगर आप फैला सकते हो मार्केट में तो आपको इनिशियली ही फंडिंग अच्छी खासी मिल जाती है। तो यहाँ पर इनको मिल गई 2015 में शुरुआत की, 2015 में फंडिंग मिल गई, 2023 के अंदर में फिर इनको black buck Finserv private limited को एनबीएफसी लाइसेंस भी मिल गया आरबीआई से। अब यहाँ पर ये अपनी तरफ से भी लोन पे पैसा दे सकते हैं। Now that's again nice कि यहाँ पर पहले दूसरी बैंकों के हाथ जोड़ने पड़ते थे, अब वो जोड़ने नहीं पड़ेंगे, सस्ते में पैसा उठा करके महंगे में लोन पे पैसा देंगे और वो भी सिक्योर्ड, that's good. तो अंदर के अंदर ही कमाई एक और बन गई, जो कि एक फ्यूचर, इसीलिए तो इन्होंने कंपनी की जो वैल्यू लगाई है पाँच हज़ार करोड़ रुपए के आसपास में, बाकी कंपनी में कोई दम नहीं है अभी तक, राइट। बट यहाँ पर ये जो दम बनने वाला है फ्यूचर के अंदर में, उस चीज़ का पैसा यहाँ पर लगाया गया है। नेक्स्ट अगर हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर कि कंपनी के आज के दिन तीन सब्सिडरी हैं, black buck Finserv private limited hundred percent share holding है इसके अंदर में, फुली ओन्ड है। दूसरी है टी जी एफ, तीसरी यहाँ पर देखने को मिल रही है J J logistic solutions private limited. तो ये तीन सब्सिडरीज हैं कंपनी की जिनको हंड्रेड परसेंट शेयर होल्डिंग जो है ये I P O लेके आ रही है कंपनी ओन करती है। साथ में अगर देखते हैं तो कंपनी का जो मेन करता धरता है chairman, managing director, chief executive Rajesh Kumar Naidu Yabaji हैं जो कि चला रहे हैं। एंड यहाँ पर कंपनी के पास में जो भी रजिस्टर्ड ऑफिस है या फिर दूसरे ऑफिस हैं वो सारे ही लीज पर हैं, कोई भी प्रॉपर्टी आज के दिन कंपनी ओन नहीं करती है। ट्रेडमार्क जो यूज जो कंपनी यूज़ करती है ब्लैक बक एंड जिंका, क्योंकि जिंका भी तो नाम है ना कंपनी का, ब्लैक बक तो ऐप का नाम है और जिंका कंपनी का नाम है, तो दोनों के दोनों ही कंपनी ने रजिस्टर करवा रखे हैं इंडियन ट्रेडमार्क एक्ट के अंडर में। और साथ में इनका जो ब्लैक बक वाला जो ये लोगो है और ये नाम है, इन्होंने ये वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के अंदर में भी रजिस्टर करवा रखा है। नेक्स्ट कंपनी के अंदर आज के दिन चौदह सौ अस्सी एम्प्लॉयज़ काम कर, सॉरी अट्ठारह सौ पचास एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं। That's again nice. Company ये कुछ ऐप्स हैं जिनके थ्रू जो अपना काम करवाती है, जैसे सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन का ऐप है, यहाँ पे ट्रांसपोर्टर ऐप है, यहाँ पे ट्रकर ऐप है, ऑपरेशनल ऐप्स हैं जो कि अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के लिए बना रखे हैं। एक कस्टमर के लिए बना रखा है, दूसरा डिपार्टमेंट के लिए बना रखा है। कस्टमर को रिक्वेस्ट डालता है तो आप उसको you know department को कौन सा ऐप जाता है, कौन से ऐप के अंदर में ऑटोमेटिक फंडिंग हो जाती है या फिर इन्फॉर्मेशन पहुंच जाती है। यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि ट्रक ऑपरेटर किस तरीके से इनका ऐप को यूज़ करते हुए फास्टैग का पेमेंट कर सकता है, पेट्रोल का पेमेंट कर सकता है। उसके लिए उसको क्या करना पड़ेगा, अपने अकाउंट जो इनका ऐप है तो उसमें अकाउंट खोलेगा ट्रक वाला, ट्रक ऑपरेटर कस्टमर, और वो फिर वहाँ कहीं पर भी उसका पेमेंट कर सकता है। ये दो चीज़ें आप कंपनी ने दिखाई हुई हैं। तो वो जो पेमेंट करता है इनके ऐप के थ्रू ट्रक वाला, उसको हम बोलते हैं ग्रोस ट्रांजेक्शन वैल्यू।
तो यहाँ पर कंपनी बोली ग्रोस ट्रांजेक्शन वैल्यू जो यूज़ हो रही है उसको हम रेवेन्यू नहीं मान रहे हैं, वो एज ए हमारी थ्रू पैसा जो है फ्लो कर रहा है, हम उसको रेवेन्यू नहीं मान रहे। रेवेन्यू वो मान रहे हैं कि जो हम कमीशन काटते हैं या फिर हमारे ऐप के लिए सर्विस कॉस्ट हम लोग चार्ज करते हैं, या फिर हम जो लोन पे पैसा देते हैं उसके अंदर में जो कमीशन हमें मिलता है, या फिर अब हम एन बी एफ सी के थ्रू जो लोन पे पैसा देंगे उसका इंटरेस्ट कमाएंगे तो वो हमारा रेवेन्यू होगा, जबकि ना कि कम जो ट्रक वाला होता है वो जो पेमेंट ऐड करके फिर पेमेंट करता है वो हमारा रेवेन्यू नहीं मानते हैं हम लोग, राइट। तो दो तरीक़ों से जीटीवी कंपनी के पास में आती है। अब यहाँ पे जीटीवी जो है कंपनी के जो ऐप है उसमें भरोसा लोगों का जो ट्रक वाले हैं उनका बढ़ता जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर ट्रांजेक्शन वैल्यू जो इनके ऐप के थ्रू हो रही है कर रहे हैं वो बढ़ती जा रही है। यहाँ पे 2000 करोड़ की की थी, यहाँ पे 2600 करोड़ की की, फिर यहाँ पर 2024 के अंदर में तीन महीने के अंदर में ही 742 करोड़ की कर दी, जिसको अगर देखते हैं तो सा 3000 करोड़ के आसपास में इस साल जो है जीटीवी पहुँच जाएगी। That means कि भरोसा बढ़ रहा है, that is nice. तो जितना जीटीवी बढ़ेगा उतना सर्विस चार्ज बढ़ेगा, बड़े सर्विस चार्ज बढ़ेगा जाए, क्योंकि कहीं पर पेमेंट कर रहा है जैसे ये अपना फास्टैग वाला हो गया या फिर पेट्रोल पंप वालों के आसपास पास में कर रहा है तो वो उनको चार्ज कर देते हैं, क्योंकि हमारे ऐप के थ्रू पेमेंट वाले जैसे क्रेडिट कार्ड वाले कमाते हैं वैसे ही ऐप वाले भी कमा लेते हैं। अब कंपनी का आज के दिन जो रेवेन्यू आ रहा है वो कहाँ कहाँ से आ रहा है, तो 127 करोड़ जो है कमीशन से आया है, सब्सक्रिप्शन से आया है 117 करोड़ और 50 करोड़ आया सर्विस फीस। सब्सक्रिप्शन से भी अच्छा खासा पैसा कंपनी यहाँ पर कूट रही है, कमा रही है। 2023 में सिर्फ 74 करोड़ आए थे, यहाँ पे 117 करोड़ है, तो यहाँ पे इंक्रीज देख रहे हो कितना अच्छा खासा इंक्रीज यहाँ पर देखने को मिल रहा है। That's again very very nice, क्योंकि बहुत अच्छा खासा इंक्रीज यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर 35 करोड़ जो है तीन महीने के अंदर में ही कर लिए, तो अभी जो है अगले साल जो है कंपनी 140 करोड़ या फिफ्टी, 150 करोड़ का रेवेन्यू जो है जनरेट कर लेगी सब्सक्रिप्शन फीस से ही, और यहाँ से लगभग 150 के आसपास में यहाँ से कर लेगी, तो लगभग 300 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी जनरेट कर लेगी दोनों से ही। बाकी सर्विस फीस अलग है, सब्सक्रिप्शन फीस अलग है, और दस करोड़ रुपए सॉरी एक करोड़ रुपए अलग से कमा रही है company. That's very good, company is doing nice job. अब देख लेते हैं कंपनी की थोड़ी सी बैलेंस शीट के ऊपर हम नज़र डालते हैं, तो यहाँ पर भी हमें कुछ देखने को मिलता है। तो कंपनी में टोटल पैसा आज के दिन कितना लगा हुआ है, सबसे पहले तो उसी की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर लगभग पैसा लगा हुआ है पाँच छः सौ उनतीस करोड़ रुपए। तो छः सौ उनतीस करोड़ रुपए में से कितना शेयर होल्डर्स का पैसा है, तो that is around three hundred and forty four crore rupees. That means कि कंपनी का लगभग फिफ्टी सिक्सटी परसेंट जो पैसा है वो इन्वेस्टर्स का पैसा है, कंपनी का खुद का पैसा ही कंपनी में लगा हुआ है, उधारी का पैसा नहीं। बाकी उससे अलावा जितना भी पैसा और लगा हुआ ऊपर वो उधारी का पैसा लगा हुआ है। Now that's again kind of ठीक है, ठीक ठाक है जिस तरीके से कंपनी चल रही है। अब ये पैसा कहाँ लगा हुआ है तो उसकी अगर बात करते हैं तो वो सारा का सारा पैसा जैसे कैश में पड़ा हुआ है, यहाँ पे बैंक बैलेंस पड़ा हुआ है। सो मेनली पैसा तो कैश में ही कंपनी के पास में पड़ा हुआ है, उसके अलावा छोट-मोट और चीज़ों में पड़ा हुआ है। तो कि राइट, जो कि बेसिक चीज़ें हैं जो कंपनी के पास में है। नेक्स्ट अगर हम लोग रेवेन्यू के अंदर में एक बार नज़र डाल लेते हैं, रेवेन्यू किस तरीके से बढ़ रहा है, तो रेवेन्यू ठीक ठाक तरीके से बढ़ रहा है। एक सौ पचहत्तर करोड़ यहाँ पे थे, इस बार टू नाइन्टी सिक्स करोड़ हो गए, तो रेवेन्यू बढ़ रहा है, अच्छे तरीके से बढ़ रहा है। इस साल जो है बानवे करोड़ रुपए इन्होंने तीन महीने में कर लिए, तो यहाँ पर नौ अठानवे तीन छत्तीस, तो थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी करोड़ या थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी करोड़ के आसपास का रेवेन्यू कंपनी जनरेट कर लेगी। That is again very nice. जिसकी वजह से अब यहाँ पे प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, प्रॉब्लम यहाँ आ रही है कि कंपनी नेट प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पा रही है, बिकॉज कंपनी का जो एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस है वो बहुत ज़्यादा है, बिकॉज कंपनी ऐप से काम करवाती है, पूरा का पूरा ऐप के थ्रू ही फंक्शनिंग होती है, तो वहाँ पे एम्प्लॉयज़ के लिए जो बेनिफिट वाला जो एक्सपेंस है वो कंपनी का बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट आईटी सेक्टर में जो लोग काम करते हैं वो बहुत महंगे होते हैं भाई, बहुत पैसा चार्ज करते हैं वो, जिसकी वजह से कंपनी का यहाँ पर एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस बहुत ज़्यादा है। और फ्यूचर के अंदर में जैसे जैसे ये काम रेवेन्यू बढ़ता जाएगा तो ये एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस हैं ये उतने नहीं बढ़ेंगे, जिस तरीके से रेवेन्यू बढ़ेगा तो कंपनी ऑटोमेटिकली और नेट प्रॉफिट में आ जाएगी। इस साल नहीं आएगी, शायद अगले साल जो है दो हज़ार छब्बीस तक कंपनी नेट प्रॉफिट में आ जाएगी, ब्रेक इवन को क्रॉस करके आ जाएगी। तो यहाँ पे एक साल का वक्त और लग सकता है कंपनी को भी ब्रेक इवन क्रॉस करने में। यहाँ पर अगर इस साल हम देखते हैं तो ये तीन महीने के अंदर कंपनी ने दिखाया है कि हम नेट प्रॉफिट प्लस में आ गए हैं, बट यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि एक एक्सेप्शनल प्रॉफिट आइटम इन्होंने दिखाया है कि हमने एक्सेप्शनल आइटम यहाँ पर प्रॉफिट आया है, एक्सेप्शनल प्रॉफिट आया, क्योंकि यहाँ पर इनको एक पैसा देना था जो कि C C P S commerce you know compulsory convertible preferential shares जो थे, तो वो लेंडर्स बोल रहे हैं कि हम आपसे कुछ भी चार्ज नहीं करेंगे, कोई कंडीशन नहीं है। तो ये कंपनी वाले जो कि ये मान के चल रहे थे कि हमें उधारी वापस चुकानी पड़ेगी, तो अब वो जो जो लेंडर्स हैं उन्होंने बोल दिया कि उधारी चुकाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये इनका खुद का कॉर्पोरेट को इस, वो चला है, साठ-गांठ हुई है, जिसकी वजह से ये पैसा जो है प्रॉफिट में दिखाने की कोशिश की गई है, जबकि हुआ नहीं है। दूसरा यहाँ पर अगर एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस को देखते हैं तो ये भी घट गया है, जबकि यहाँ पर अगर देखते हैं तो रेवेन्यू बढ़ने के साथ में एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस बढ़ना चाहिए, बट नहीं बढ़ा। दैट मीन्स कि अगले आने वाले नौ महीनों के अंदर में ये बढ़ेगा। दैट मीन्स कि ओवरऑल जो ईयरली बेनिफिट नेट प्रॉफिट निकल के आएगा वो नेगेटिव में ही आने के चांसेस दिख रहे हैं। सो इस साल नहीं, अगले साल जिस तरीके से रेवेन्यू बढ़ रहे हैं उसके हिसाब से दो हज़ार छब्बीस तक नेट प्रॉफिट में ठीक ठाक आ जाएगी। दैट्स नाइस. अब आगे फ्यूचर के अंदर में ये दो, दो साल बाद में या डेढ़ साल बाद में इसके ऊपर ही जाने के चांसेस दिख रहे हैं। That's all. Cash flow company का आज के दिन भी देखा जाए तो कैश फ्लो ठीक ठाक पॉजिटिव की साइड में ही है। दैट इज़ अगेन नाइस. यहाँ पर कैश फ्लो स्टेटमेंट दिखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखते हैं one second, operations, cash generated from operations, तो यहाँ पे देख रहे हो बाईस करोड़ नेट पॉजिटिव है, यहाँ पे अड़तीस करोड़ पॉजिटिव है। तो यहाँ पे कैश फ्लो तो पॉजिटिव ऑलरेडी कंपनी पहले ही अचीव कर चुकी है। अब फ्यूचर के अंदर में ठीक ठाक जनरेट कर लेगी अगेन।
सो ओवरऑल अगर कंपनी के बारे में देखा जाए तो मेरी जो राय है वो लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत अच्छी है, बिकॉज जो ये पूरा सेगमेंट है ट्रकों वाला और ऐप के थ्रू मैनेज करने वाला, उसको 25% ऑन कर रही है और उसको भी एक्सपेंड करने का और सोच रही है, पैसा वहाँ पे अच्छा खासा डालने वाली है 500 करोड़ रुपए। दैट्स अगेन गुड। और उनकी खुद की एनबीएफसी अब मिल गया लाइसेंस तो वहाँ से भी अच्छा खासा पैसा जनरेट करेगी। तो I very hopeful in the long run for in this company, but in the short run अभी हमें देखना पड़ेगा कि इसको किस तरीके से मार्केट वैल्यू देता है। अब यहाँ पे इन्होंने कंपैरिजन के लिए कंपनी बताई हुई है जो कि सी ई इन्फो सिस्टम है, जो कि मैप माई इंडिया है, जो कि कम्प्लीटली एक सेगमेंट अलग अलग सेगमेंट की कंपनी है, जिसके साथ कंपेयर करना मुझे नहीं लगता सही रहेगा। बट आई गेस ये एक अपने सेगमेंट में एक इकलौती टाइप की कंपनी है। सो लेट्स सी कि शॉर्ट टर्म में कैसा परफॉर्म करती है। मेरे हिसाब से तो जो अच्छा करना चाहिए इसको, आई थिंक इसको अच्छा करना चाहिए, बट आईपीओ में अप्लाई करने जितना अच्छा भी नहीं करना चाहिए, हमें वेट करना चाहिए, ऑफ कोर्स ही बात है। बट मैं अपनी पर्सनली बता सकता हूँ कि मुझे वेट, मैं वेट करना अच्छा पसंद करूँगा। बाकी आप अपने हिसाब से डिसीजन बनाएं, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के और रिसर्च करके ही अपना डिसीजन बनाएं। दैट्स ऑल। कल फिर मिलते हैं नए इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ में। Finally see you tomorrow.